नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे गिलोय के बारे में। दोस्तों गिलोय को अमृता भी बोला जाता है, क्यों? क्योंकि इसको एक अमृत के साथ कंपेयर किया जाता है। प्राचीन समय से दोस्तों गिलोय हमारे शरीर की विभिन्न समस्याओं को ठीक करने के लिए प्रयोग की जा रही है, शायद इसी वजह से इसको अमृता नाम दिया गया है। वैसे तो दोस्तों इसके बहुत सारे सैकड़ों फायदे हैं, लेकिन इतना सारा डिटेल बताना पॉसिबल नहीं है एक वीडियो में। तो आज मैं आपको 8 ऐसी परेशानियों के बारे में बताऊंगी जिस पे गिलोय बहुत ही अच्छा कार्य करती है और ये आठों परेशानियां आजकल के दौर में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती हैं। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आप सभी ने गिलोय का प्रयोग कभी ना कभी किया होगा और आजकल की जो परिस्थितियां चल रही हैं उसमें तो आपने बहुत बार गिलोय का नाम भी सुना होगा कि गिलोय का प्रयोग करें तो आपको इस चीज़ में अच्छा होगा, इस चीज़ में होगा। डेफिनेटली ये बहुत अच्छा काम करता है। इन्हीं सब पॉइंट्स को कवर करते हुए मैं आज आपको 8 ऐसे बीमारियों के बारे में बताऊंगी जिसमें गिलोय बहुत ही अच्छा एक तरह से अमृत की तरह कार्य करता है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जो आज के दौर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो है हमारी इम्यूनिटी। इम्यूनिटी के ऊपर दोस्तों जो गिलोय है वो बहुत ही अच्छा काम करती है। क्यों करती है? क्योंकि इसके अंदर बहुत ही रिच अमाउंट में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी पाई जाती है। ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी आपके शरीर में जितने भी फ्री रेडिकल्स होते हैं, या आप मोटा मोटी समझ लें कि जो बहुत टॉक्सिक चीज़ें होती हैं उनको आपके शरीर से बाहर निकालने का कार्य करता है और आपके जो डिफेंस सिस्टम है, जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता है, उसको अच्छा करने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। तो आप अपनी इम्यूनिटी अगर अच्छा रखना चाहते हैं तो आप गिलोय का सेवन ज़रूर करें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। नेक्स्ट जो दोस्तों है ये है आपके डायबिटीज़ के केस में। दोस्तों डायबिटीज़ के केस में स्पेशली जो टाइप 2 डायबिटिक पेशेंट्स हैं उनमें गिलोय का सेवन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसमें एक हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट काम करता है जो आपके शरीर में एक ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करने में आपको मदद करता है और आपके sugar लेवल को अच्छा रखने में आपको बहुत ज़्यादा मददगार होता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों अर्थराइटिस के केस में। दोस्तों ये हर तरह के अर्थराइटिस में बहुत ज़्यादा लाभप्रद है क्योंकि इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है। तो चाहे रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो, गाउट हो, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो, किसी भी अर्थराइटिस या किसी भी प्रकार के अर्थराइटिस में गिलोय बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। ये सूजन कम करने, दर्द को कम करने, जो रेडनेस आ जाती है आपके जॉइंट्स में, उन सबको कम करने में बहुत ज़्यादा मददगार है। तो आप या आपके घर का कोई भी प्राणी अगर किसी भी तरह के अर्थराइटिस से परेशान है तो उनको आप गिलोय का सेवन ज़रूर कराएं, वो उनके लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद होगा। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात कर लें दोस्तों, इसके अंदर प्रॉपर्टी पाई जाती है हमारे digestion को इम्प्रूव करने की। अगर आप किसी भी तरह के डाइजेस्टिव संबंधित परेशानी से सफ़रर हैं, चाहे आप IBS से सफ़रर हैं या आपका मोशन सही से पास नहीं होता, अनसेटिस्फैक्टरी मोशन होता है, गैस बनती है, ब्लोटेड रहता है, तो इन सभी digestion रिलेटेड परेशानी में गिलोय बहुत ज़्यादा लाभप्रद होता है। तो आप गिलोय का सेवन करें, आपके digestion संबंधित सभी परेशानी को ये ठीक रखने में मदद करेगा।
नेक्स्ट है दोस्तों हमारे liver के इशू पे, स्पेसिफिकली liver दोस्तों, अगर आप स्पेशली जो आप एलोपैथिक मेडिसिन का सेवन अगर आप बहुत ज़्यादा कर चुके हैं और आपके liver पे उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, बहुत ज़्यादा टॉक्सिसिटी उसको झेलनी पड़ी है, तो आपके liver को भी अच्छा रखने में, उसको हेल्दी बनाने में गिलोय बहुत ज़्यादा मददगार होता है। आप इसका सेवन करके अपने liver को हेल्दी और टॉक्सिन फ्री बना सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों अस्थमा के केस में। आजकल आपने देखा है कि कोविड की कंडीशन में अस्थमा एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कॉज करने लग जाता है। पोस्ट कोविड लोगों को अस्थमेटिक कंडीशन होने लग जाती है, या फिर जो अस्थमेटिक पेशेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा प्रोन होते हैं कि उनको कोविड अटैक हो सकता है। इसमें अगर आप लगातार गिलोय का सेवन करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद होता है। ये स्पेशली जो आपके सीने में जकड़न होती है, बलगम जाके चिपक गया होता है, घड़ घड़ साउंड कर रहा होता है, उसको ठीक करने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। आपकी सफोकेशन यानी कि सांस फूलने की जो प्रवृत्ति है उसको भी कम करता है, क्योंकि जो आपके लंग्स में सूजन है, इन्फ्लेमेशन है, उसको भी कम करता है। तो अगर आप या घर का कोई प्राणी अस्थमैटिक है या बहुत लंबे समय से उसको खांसी बलगम बना हुआ है तो उसको आप गिलोय का प्रयोग कराएं, उनके लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद होगा। नेक्स्ट सिम्टम है दोस्तों या नेक्स्ट डिजीज़ है दोस्तों स्ट्रेस। स्ट्रेस आज की टाइम में बहुत ज़्यादा लोगों में देखने को मिलता है। आजकल छोटे बच्चों तक में स्ट्रेस और डिप्रेशन जैसे कंडीशन देखने को मिलने लग गई है। तो अगर आपका लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा हेक्टिक रहता है, आप बहुत ज़्यादा डिप्रेसिव या स्ट्रेसफुल रहते हैं, दिन भर आपका रूटीन बहुत ज़्यादा हेक्टिक रहता है, आपको नींद ना आने की परेशानी है, तो आप भी जो है गिलोय का सेवन शुरू करें। ये आपको एज ए एंटी डिप्रेसेंट काम करेगा, आपको स्ट्रेस रिड्यूस करने में हेल्प करेगा, आपकी नींद को अच्छा करने में मदद करेगा और इसको डेफिनेटली आप ट्राई करें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों जो लास्ट मैं आपको डिजीज़ के बारे में बताऊंगी, eye sight के ऊपर। eye sight पे भी डेफिनेटली ये बहुत अच्छा काम करता है दोस्तों, स्पेशली जब छोटे बच्चों में eye sight की जो है वीकनेस होने लग जाती है या फिर प्रोलॉन्ग आप कंप्यूटर लैपटॉप का प्रयोग करते हैं उसके बाद आपको eye sight पुअर हो रही है या किसी अन्य कारण से भी हो रही है, तो आप अपने eye sight को अच्छा रखने, अगर आपकी बढ़ गई है तो वो उसको प्रिवेंट करके रखेगा कि उससे आगे ना बढ़ने पाए, या आप एज ए प्रिवेंटिव भी लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली वो प्रिवेंशन भी आपको देगा और आपकी eye sight को अच्छा रखने में मदद करेगा। तो ये कुछ 8 ऐसी बीमारियां हैं जो सबसे ज़्यादा आजकल देखने को मिलती हैं और इन सभी पे दोस्तों गिलोय बहुत अच्छा काम करती है। मल्टीपल टाइप से मिलती है गिलोय की दोस्तों मार्केट में। आप इसको टैबलेट्स फॉर्म में ले सकते हैं, आप होम्योपैथिक की मदर टिंचर फॉर्म में भी गिलोय आती है, आप इसका सेवन भी कर सकते हैं। टीनोस्पोरा नाम से आती है दोस्तों मदर टिंचर फॉर्म में गिलोय। अगर आपको टैबलेट फॉर्म में नहीं चाहिए या आप होम्योपैथिक वाली ही सिर्फ लेना चाहते हैं तो आप टीनोस्पोरा मदर टिंचर आप SBL, Chaubey, रेकवेग, बैक्सन किसी का भी आप ला सकते हैं और इसका प्रयोग कर सकते हैं। 10 बूंद 1/4 कप पानी में डाल के दिन में 3 बार सेवन कर सकते हैं। अगर आपको मदर टिंचर फॉर्म में नहीं लेना है तो आजकल मार्केट में शायद टैबलेट्स फॉर्म में भी मिल जाती हैं या पाउडर फॉर्म में भी मिल जाती है। जो भी कन्वीनियंट हो आप उसको लेकर आप उसका सेवन शुरू कर सकते हैं और डेफिनेटली ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी इन तमाम बीमारियों में। और इसके अलावा भी बहुत सारी अन्य ऐसी बीमारियां हैं जिस पे गिलोय बहुत ही अच्छा काम करती है, तो आप इसका सेवन करें, अपने आप को स्वस्थ रखें। कोविड फिर से दोस्तों थर्ड वेव में पहुंच रहा है और हमें बहुत ज़्यादा सुरक्षित रहने की आवश्यकता है, तो इसलिए आप प्लीज़ घर में रहें, अननेसेसरली बाहर ना निकलें, मास्क का प्रयोग डेफिनेटली करें और अपने अपने परिवार को सुरक्षित ज़रूर रखें। और आज बस दोस्तों इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलते हुए इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.